एवरीबॉडी, मेरा नाम है jepee और आप देख रहे हो Jepee swing trader channel. So इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं Best strategy कौन सी है और बेस्ट पैटर्न कौन सा है जो कि आपको ट्रेडिंग में हेल्प करेगा और ये swing trading में हेल्प करेगा दोस्तों, बिकॉज मैं छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेड नहीं करता हूँ फ़िलहाल। सो मैंने हमेशा इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल swing trading और investing में किया है और मेरे जितने भी सारे ट्रेड सजेस्ट किए जाते हैं इस चैनल पे वो सारे इसी पैटर्न पे बेस्ड होते हैं। सो देखते हैं कौन सा पैटर्न है। वो है rounding bottom pattern. Rounding bottom pattern में क्या होता है, जब कोई स्टॉक का प्राइस नीचे गिरता है तो नीचे बेस क्रिएट होता है और वहाँ पे कंसोलिडेट होता है बहुत दिन। उसके बाद कंसोलिडेट होने के बाद वो ब्रेकआउट करता है, उसके बाद वॉल्यूम में ब्रेकआउट करता है और ब्रेकआउट होने के बाद फिर रिटेस्ट करेगा, फिर हायर हाई हायर लो के फॉर्म में ऊपर जाएगा और ये इसका टारगेट रहेगा। सो और इसका जो स्टॉप लॉस रहेगा इसके नीचे रहेगा। तो यही होता है और कुछ नहीं करना है, बस खरीद लो। जब ब्रेकआउट हो गया उसके बाद टारगेट अचीव होने के बाद आप, ए, बुक कर सकते हो। सो ऐसे ही देखते हैं। और ये जो है फर्स्ट सोर्स सोल्यूशन लिमिटेड का चार्ट है, इसमें आप देख सकते हो इसमें सेम वही पैटर्न बना हुआ है राउंडिंग बॉटम पैटर्न का, जो कि प्राइस करेक्ट हुआ यहाँ पे और फिर यहाँ पे कंसोलिडेट हुआ काफ़ी लंबे समय तक और यह ब्रेकआउट भी दिया, फिर हायर हाई हायर लो के फॉर्म में यहाँ पे टारगेट अचीव करेगा टू हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ का और ये करेगा ही बिकॉज इसका फंडामेंटल भी अच्छा है और ये इसका बेस भी क्रिएट हो चुका है और ब्रेकआउट भी हो चुका है। सो आप इसे ले सकते हो एज ए swing trading. तो मैं नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं ग्लोबस स्पिरिट। ग्लोबस स्पिरिट में भी दोस्तों देख सकते हो ये राउंडिंग बॉटम का ब्रेकआउट दे दिया है, यहाँ पे बेस तैयार हुआ और यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। ये भी मिनिमम यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड के अराउंड जाएगा। सो इसे भी आप swing trading के लिए ले सकते हो। और नेक्स्ट है साइंट। साइंट में दोस्तों मैंने इस पे भी एक ट्रेड दिया था जब ये फॉर्म किया था और फिर ब्रेकआउट दिया था। सो इसमें देख सकते हो इसमें टारगेट अचीव हो गया है। ये जब यहाँ पे बेस क्रिएट किया फिर यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और उसके बाद फिर ये यहाँ पे टारगेट भी अचीव कर लिया दोस्तों। और इसका, इसका स्टॉप लॉस यहाँ पे होता और यहाँ पे नीचे देख सकते हो वॉल्यूम भी है। तो बस कुछ नहीं करना है, सिंपल वॉल्यूम देखना है और फिर बेस क्रिएट होने के बाद ब्रेकआउट पे आपको बाय कर लेना है। यही तो है सिंपल रूल।
और नेक्स्ट है ज़ेंसार टेक। ज़ेंसार टेक आप देख सकते हो, इसमें भी सेम पैटर्न बन रहा है दोस्तों। और ये सारे जितने भी स्टॉक मैं बता रहा हूँ, इसका जो फंडामेंटल है वो बहुत ही स्ट्रांग है। ये नहीं कि हाँ डूबने वाली कंपनी है, ये नहीं, जब जिसका डेट ज़्यादा हो, बिकॉज वो सब लॉन्ग टर्म में सर्वाइव नहीं करेगा। और, और वो सब का चार्ट जितना भी अच्छा क्यों ना हो, वो लॉन्ग टर्म में वो नीचे ही जाएगा। सो फंडामेंटल भी पे भी ध्यान देना है फर्स्ट। और इसका भी देख सकते हो, rounding bottom pattern base create होने के बाद ब्रेकआउट दे दिया है और इसका मिनिमम टारगेट सिक्स हंड्रेड के अराउंड जाएगा ही जाएगा। तो इसे भी आप swing trading के लिए ले सकते हो। और सोना कॉम्स है, सोना कॉम्स ये भी देख सकते हो, इसका भी बेस क्रिएट होने के बाद, और ये बहुत ही अच्छी कंपनी है, भविष्य में ये टेन एक्स तो मिनिमम यहाँ से होगा ही कंपनी, बिकॉज मैंने इसका फंडामेंटल जो डेप्थ में पढ़ा है और ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना लिया है, तो इसका मिनिमम टारगेट तो यहाँ पे जाएगा ही और मैक्सिमम तो बहुत जाने वाला है। तो आप इसे swing trading के लिए भी ले सकते हो। और नेक्स्ट है, लास्ट है जो H S C L. H S C L पे मैंने वीडियो बनाया था दोस्तों, जो कि around sixty to seventy rupees पे बाय था ये, बिकॉज ये सिक्सटी टू जब ये जब ये राउंडिंग बॉटम फॉर्म हो रहा था तो मैंने बताया था कि ये बेस क्रिएट कर लिया है और बेस क्रिएट होने के बाद around sixty to seventy rupees पे ब्रेकआउट दिया था। उसके बाद फिर ये रिटेस्ट किया था, फिर ये हायर हाई हायर लो के फॉर्म में जा रहा है और मिनिमम इसका टारगेट जो होगा दो सौ का होगा दोस्तों, और ये होगा। सो यही था। और इसमें मैं बता देना चाहता हूँ कि आप जब कोई भी ट्रेड लो, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेंटेन करके ही हमेशा ट्रेड लेना, बिकॉज लंबे समय तक टिके रहना है मार्केट में तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैनेज करना ही पड़ेगा। So thank you so much, आप लोगों को इतना प्यार मिला और यहाँ पे यहाँ तक मैंने आया है। सो ऐसे ही डेली मैं ट्राई करूँगा कि एक नॉलेजेबल वीडियो और ट्रेड जो कि न्यू न्यू breakoutstock है उसको मैं पोस्ट करने का कोशिश करूँगा। So thank you so much. जय हिंद, जय भारत।